नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sharma coaching Classes में। मेरा नाम है सुमित चौबे। आज मैं आपके सामने विषय पर्यावरण से संबंधित टेस्ट सीरीज़ के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। टॉपिक जो है वो पर्यावरण प्रदूषण से संबंधित है। यह टेस्ट सीरीज़ का पार्ट थ्री है। अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो पार्ट वन और पार्ट टू का आपने नहीं देखा है तो सबसे पहले जाके आप उन वीडियोस को देख लीजिए, जिससे कि आपको टेस्ट सीरीज़ के जो प्रश्न है वो आपको सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे कि आपको पर्यावरण की टेस्ट सीरीज़ के जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो आपको टाइमली आपको मोबाइल पर नोटिफाइड होते रहेंगे। दोस्तों अगर आप दोस्तों हम हमसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमसे टेलीग्राम के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च ऑप्शन पे जाके आप Sharma coaching classes टाइप करेंगे तो डायरेक्ट लिंक के थ्रू आप हमसे जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम यूज़र आईडी के थ्रू भी आप जुड़ सकते हैं दोस्तों, जो कि at the rate one four three है, Rupendra Sharma at the rate one four three है। आप हमसे स्क्रीन पर दिखाए गए WhatsApp number के थ्रू भी आप कंसर्न कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज़ के किसी भी प्रश्न से संबंधित या किसी प्रकार की डाउट हो आपको दोस्तों तो आप हमसे डायरेक्ट कंसर्न कर सकते हैं। पेड कोर्सेज भी चल रहे हैं दोस्तों, आप हमसे डायरेक्ट कॉल पे भी बात कर सकते हैं और सारी जानकारी ले सकते हैं। किसी भी प्रश्न में किसी भी तरीके का डाउट हो आपको, परेशानी हो या कुछ डाउट क्लैरिफाई करना हो तो आप हमसे डायरेक्ट कंसर्न कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों यह टेस्ट सीरीज़ का पार्ट थ्री है दोस्तों। अगर आपने पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखा है तो उसको पहले जाके देख लीजिए। और मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, पर्यावरण प्रदूषण का अभी तीन पार्ट और आएगा दोस्तों, जिसमें हम टोटल 300 प्रश्न कवर करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं दोस्तों, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, आज के सौवे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्या कह रहा है सौवा प्रश्न हमारा? कह रहा है दोस्तों, बायोडीजल के उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? बायोडीजल के उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? ट्रांसएमिनेशन, अनुलेखन, ट्रांसएस्ट्रिफिकेशन, अनुवाद। दोस्तों देखिए, यह आपका एसएससी स्टेनोग्राफर 2011 में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। तो सौवे का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा ट्रांस एस्टेरिफिकेशन होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ एकवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है एक सौ एकवां प्रश्न? देखिए दोस्तों, ऑटोमोबाइल रेचन का घटन जो कैंसर पैदा कर सकता है। ए नाइट्रोजन के oxide, carbon monoxide, polycyclic hydrocarbon, सीसा। तो एक सौ एकवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा डी सीसा। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के 102वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है 102वां प्रश्न हमारा? आजकल सड़कों पर रोशनी के लिए प्रायः पीले लैंपों का प्रयोग किया जाता है। उन लैंपों में निम्न में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? A sodium, B neon, C hydrogen या फिर डी नाइट्रोजन। तो 102वें का जो आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों वो आपका होगा सी हाइड्रोजन। जो होता है दोस्तों वो सड़कों पर रोशनी के लिए जो पीले लैंपों का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, उन लैंपों में हाइड्रोजन गैस प्रयोग किया जाता है दोस्तों। ध्यान रखिएगा दोस्तों। यह देखिए दोस्तों, यह एसएससी 2011 में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। सारे प्रश्न को दोस्तों आप एक नोटबुक में, आप जब भी हमारे टेस्ट सीरीज पढ़ते हैं दोस्तों तो आप नोटबुक साथ लेके पढ़िए और ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप नोट्स बनाते जाइए दोस्तों, जिससे कि आपको एग्जाम के लिए रिवीजन में आपका बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के 103वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है कि स्वचालित वाहनों में रेडिएटर में प्रतिहिम के रूप में किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? Methyl alcohol, ethyl alcohol, ethyl alcohol और H two O, methyl alcohol H two O. तो 102 का आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों वो आपका है डी मेथिल अल्कोहल और एच टू ओ। ध्यान रखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये आपका एसएससी 2013 में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज का एक एक सौ चारवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जैव डीजल अधिकतर किसके द्वारा उत्पादन किया जाता है? मालवेसी, लिलिएसी, यूनिफॉर्बिएसी, मट्रेसी। तो आपका जो है दोस्तों एक सौ चारवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा यूफॉर्बिएसी। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज का एक सौ पांचवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। गंदे पानी में उपचार में अवसाद हौज का क्या कार्य है? गंदे पानी के उपचार में अवसाद हौज का क्या कार्य है? जलाशय को घटाना, गंदे पानी को वशित करना, निलंबित ठोस पदार्थों को एकत्रित करना, गंदे पानी को विसंक्रमित करना। तो 105वें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा गंदे पानी को विसंक्रमित करना। देखिए दोस्तों, ये आपका एक एसएससी 2013 में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। ये सारे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पेयजल का कॉपर का अधिकतम अनुमत सांद्रण एमजी प्रति लीटर में है जीरो दशमलव जीरो वन, जीरो दशमलव जीरो फाइव, एक दशमलव जीरो, दो दशमलव जीरो। तो जो आपका एक सौ छवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा जीरो दशमलव जीरो फाइव। देखिए दोस्तों, ये आपका एसएससी एलडीसी क्लर्क 2014 में पूछा गया प्रश्न है।
एक सौ सातवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्या कह रहा है, जैव निम्नीकृत उपकृष्ट को किसकी सहायता से उपयोगी पदार्थ में रूपांतरित किया जा सकता है? ए जीवाणु, B nuclear protein, C radio सक्रिय पदार्थ या फिर डी विषाणु। तो आपका एक सौ सातवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा बी न्यूक्लियर प्रोटीन दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ आठवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भूतापीय ऊर्जा एवं वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत इस ऊर्जा के सर्वाधिक संभाव्य क्षेत्र वे हैं जहां तापीय विद्युत संयंत्र हैं, जो भूपर्पटी में तप्त स्थलों के ऊपर है, जो तपीय क्षेत्रों के निकट है, जहां कोयले के खाने हैं। तो एक सौ आठवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा जो भूपर्पटी तप्त स्थलों के ऊपर है। ध्यान रखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों यह सी टेट 2012 में पूछा गया प्रश्न है। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ नौवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु गंगा नदी में पाया जाता है? कोलीफॉर्म जीवाणु, स्ट्रेपिकस स्ट्रेप्टोकास जीवाणु, स्टेटोफाइलोकस जीवाणु, डीलोकास जीवाणु। पी टेट 2011 में यह पूछा गया प्रश्न है, इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा क्लोरीफॉर्म जीवाणु। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ दसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एक सौ दसवां प्रश्न क्या कह रहा है, कॉपर पायराइट में प्राप्त होने वाला कॉपर ब्लिस्टर कॉपर को कहलाता है। ब्लिस्टर के निर्माण के लिए उत्तरदायित्व गैस है, उत्तरदायित्व गैस। तो एक सौ दसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा एस ओ टू। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ ग्यारहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है एक सौ ग्यारहवां प्रश्न हमारा, जल में घुली विलंबित अशुद्धियों को अलग करने की प्रक्रिया जानी जाती है। लोडिंग, अनलोडिंग, आश्वासन, अलवरीकरण। तो एक सौ ग्यारहवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा आस वन, आसवन। ध्यान रखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों ये आपका पी टेट 2011 में पूछा गया प्रश्न है। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज का एक सौ बारहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किसके जलने से सबसे अधिक वायु प्रदूषण होता है? किसके जलने से सबसे अधिक वायु प्रदूषण होता है? ए कोयला, B C N G, C L P G या फिर डी हाइड्रोजन। तो एक सौ बारहवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा कोयला। कोयला के जलने से दोस्तों सबसे अधिक वायु प्रदूषण होता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों ये आपका सी टेट 2012 में पूछा गया प्रश्न है।
चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ तेरहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब सी एन जी या एल पी जी का पूर्ण दहन होता है तब उत्पादन बनते हैं ए सी ओ टू एवं H two O, B C O two H two O एवं एस ओ टू एवं एच टू ओ, केवल सी ओ टू, केवल सी ओ टू, सी ओ एवं एच टू ओ। दो एक सौ तेरहवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा ए सी ओ टू एवं एच टू ओ। ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ चौदहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है एक सौ चौदहवां प्रश्न हमारा, वह गैस जो रक्त में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है जिसमें दम घुटता है, वो गैस के बारे में बताना है दोस्तों जो रक्त में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है जिससे दम घुटता है हमारा। Carbon monoxide, nitrogen, carbon dioxide, chlorofluorocarbon. देखिए दोस्तों, यह आपका टेस्ट सीरीज जो का जो मैं प्रश्न बता रहा हूं दोस्तों वो आपका है दो हज़ार बारह में सी टेट में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। तो एक सौ चौदहवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है दोस्तों वो रक्त में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है जो कि जिससे कि दम घुटता है हमारा। ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ पंद्रहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। वायुमंडल में उपस्थित गैसों में जो पौधों पर प्रभाव के कारण है, ए मीथेन, जलवाष्प, carbon dioxide, B carbon dioxide, oxygen, nitrogen, C carbon dioxide, sulphur dioxide, methane, nitrous oxide, oxygen एवं जलवाष्प। तो एक सौ पंद्रहवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा B carbon dioxide, oxygen, nitrogen. ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ सोलहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है एक सौ सोलहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी सबसे घातक प्रदूषक है? सबसे घातक प्रदूषक कह रहा है दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों। कुछ कुछ वर्ड ही जो होते हैं दोस्तों जिसको शब्द को हमको ध्यान में रख के उसका प्रश्न का उत्तर की तरफ बढ़ना होता है दोस्तों। एग्जाम में भी जो मेन मेन पॉइंट होता है दोस्तों उसको आप पढ़ के और तुरंत आप उत्तर तक, सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं। इसमें क्या कह रहा है, क्या कह रहा है दोस्तों, देखिए रेडियोधर्मी के सबसे घातक प्रदूषक एस आर नब्बे, एस आर पचासी, पी बत्तीस, इनमें से कोई नहीं। तो सोलहवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा एस आर नब्बे, जो कि बहुत ही घातक प्रदूषक होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ सत्रहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है एक सौ सत्रहवां प्रश्न, जब कार्बन डाइऑक्साइड ताजे चूने के पानी में विलयन में गुजरती है तो चूने का पानी दूधिया हो जाता है। चूने का पानी दुधियापन के कारण दिखाई देता है। किस कारण से वो दुधियापन दिखाई देता है दोस्तों? विलयनशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति, चूने में पानी में चूने के कारण दूध का थक्का, चूने में पानी की उपस्थिति में उपद्रव्यों, अविलयनशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति। तो एक सौ सत्रहवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा विलयनशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति। ध्यान रखिएगा दोस्तों इसका।
चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ अठारहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जल जनित रोग क्या है? जल जनित रोग क्या है? डिप्थीरिया, टेटनस, हेपेटाइटिस, मलेरिया। तो जो जल जनित रोग जो है, है दोस्तों वो आपका होगा दोस्तों हेपेटाइटिस जो होता है वो जल जनित रोग होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ उन्नीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है? खाद्य विषाक्तता संबंधित जीवाणु है Clyde Clostridium tetani, Clostridium botulinum, Plasmodium vivax, Bacillus subtilis. तो जो आपका सीजी टेट 2011 में यह पूछा गया प्रश्न है जो दोस्तों, देखिए दोस्तों उन उन्नीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा क्लाइस्टेडियम बाटुलिनम, बाटुलिनम। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज से एक सौ बीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। खाद्य पदार्थों में डिब्बों की आंतरिक सतह में टिन में पुती है ना कि जस्ते में, क्योंकि जस्ता टिन से अधिक कार्यशील होता है, जस्ते में गलनांक टिन से अधिक होता है, जस्ता टिन से कम क्रियाशील होता है, जस्ता टिन से महंगा होता है। देखिए दोस्तों यह आप सी टेट 2011 में पूछा गया प्रश्न है। तो एक सौ बीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा जस्ता टिन से अधिक कार्यशील होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ इक्कीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है एक सौ इक्कीसवां प्रश्न हमारा? Service station, service station motor कारों में प्रदूषण जांच के लिए निम्नलिखित में से किसकी पहचान तथा उसकी मात्रा में मापा जाता है? सीसा तथा कार्बन कण, नाइट्रोजन तथा sulphur oxide, carbon monoxide, carbon dioxide. तो एक, एक सौ इक्कीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा सीसा तथा कार्बन कण, ध्यान रखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों ये आपका एसएससी सीपीओ 2002 में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ बाईसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है एक सौ बाईसवां प्रश्न हमारा? किस कारण तालाब में तैरने में मनुष्य की त्वचा जल जाती है? अविरक्त किरण, इंफ्रारेड के कारण, रे के कारण, क्लोरीन के कारण, ऊष्मा के कारण, पैराबैंगनी किरण के कारण। तो जो एक सौ बाईसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा क्लोरीन के कारण जो होता है तालाब में मनुष्य जब तैरता है तो उसका त्वचा जल जाती है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। फुसफुस धूलमयता साइमोनोसिस में, साइकोनोसिस में श्रमिकग्रस्त रोग होते हैं। यह जो मुख्यतः कार्यरत है चर्म शोधनशालाओं में, कोयला खनन में, मद्य निर्माणशालाओं में, शीशा उद्योग में। तो एक सौ तेईसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा बी, कोयला खानों में। ध्यान रखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों यह बीपी बिहार पीएससी 2001 में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज का एक सौ चौबीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। फ्लाई ऐश एक, एक प्रदूषण दहन उत्पाद है। फ्लाई ऐश बताना चाहूँगा दोस्तों आपको इसके बारे में डिटेल। फ्लाई ऐश कब होता है, जो कि आप देखा होगा दोस्तों, पावर प्लांट्स होते हैं, जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं, तो उसमें जब इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए जब हम आ, कोयला कोयला और गर्म स्टीम पानी को बॉयलर में जाके हम स्टीम करते हैं, तो वो क्या होता है, वो पूरा एक प्रोसेस होता है दोस्तों, तब जाके इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन होता है। और जो फ्लाई ऐश होता है, जो राख के रूप में जो निकलता है दोस्तों, वह फ्लाई ऐश के माध्यम से निकलता है, जो कि प्रदूषण के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है जो फ्लाई ऐश होता है दोस्तों। तो वह दहन उत्पादन है जो कि प्राप्त जलने से होता है। कोल, देखिए मैंने कहा था ना दोस्तों, कोल पत्थरों के कोयले को जो जलाते हैं उससे हमको प्राप्त होता है। चार कोल लकड़ी के कोयलों को, डीजल मिट्टी के तेलों को, सीएनजी को। तो एक सौ चौबीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका होगा कोल। कोल पत्थर के कोयलों को जब हम जलाते हैं और जब इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन होता है बॉयलर में स्टील स्टीम के थ्रू, बॉयलर में जो गर्म पानी होता है दोस्तों, वो होता है स्टीम होता है। उसके बाद स्टीम जब बन जाता है दोस्तों, वो तो टरबाइन में टरबाइन में वो स्टीम जाके आता है और जिसकी वजह से जनरेटर के थ्रू हम इलेक्ट्रिसिटी बनता है। उस इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन होने के बाद जो वेस्ट मटेरियल कोल का बच जाता है दोस्तों, वो फ्लाई ऐश के माध्यम से उसको निकाला जाता है, जो कि प्रदूषण में वो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है दोस्तों। ध्यान रखिएगा दोस्तों, मैंने आपको यह एक प्रोसेस बताया दोस्तों कि फ्लाई ऐश किस तरीके से बनता है, क्या होता है। तो फ्लाई ऐश दोस्तों थर्मल पावर प्लांट से निकलता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, यह यूपीपीएससी मेंस में 2002 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के 125वें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है 125वें प्रश्न, मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण मैन मेड पॉल्यूटेंट कहलाते हैं, पर जैविक, प्रतिजैविक, ह्यूमेलियन या फिर डी एंजिलेनियन एंजिलेसिक। तो आपका जो 125वें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपको ह्यूमेलियन। देखिए दोस्तों, यह आपका यूपीपीएससी 2005 में पूछा गया प्रश्न है। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज का एक सौ छब्बीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा केंद्र स्थापित किया गया है बर्लिन में, ग्लासगो में, ओसाका में, मैनचेस्टर में। तो एक सौ छब्बीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका होगा, वो आपका होगा दोस्तों ओस्लो में। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ सत्ताईसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पादन करता है? डीजल, केरोसिन, हाइड्रोजन, कोयला। देखिए दोस्तों, ये आपका एसएससी एलडीसी क्लर्क 2009 में पूछा गया प्रश्न है। तो यह एक सौ सत्ताईसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका होगा हाइड्रोजन जो होता है वह ईंधन न्यूनतम पर्यावरण को प्रदूषण करता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज का एक सौ अट्ठाईसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से सरोवर में झील में तेजी से वृद्धि करते हैं सिंघाड़ा, हाइड्रिला, जलकुंभी, नागफनी। देखिए दोस्तों, यह आपका एसएससी सीपीओ 2013 में पूछा गया प्रश्न है। तो एक सौ अट्ठाईसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका होगा जलकुंभी। जलकुंभी जो होता है दोस्तों, वो सरोवर सरोवर या झील झील में तेजी से वृद्धि करते हैं दोस्तों। ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज का एक सौ उनतीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अधोलिखित में प्रथम श्रेणी का प्रदूषण संकेतन कौन है? मधुमक्खी, बी तितली, चूर्ण प्रकार मोलास्का या डेडलियान। देखिए दोस्तों, यह आपका एसएससी 2008 में पूछा गया प्रश्न है। एक सौ उनतीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका होगा चूर्ण प्रकार मोलस्का, जो कि प्रथम श्रेणी प्रदूषण के संकेतन में आते हैं दोस्तों। ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज का एक सौ तीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एक सौ तीसवां प्रश्न क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक प्रदूषक है? S O two, C O, N O two, उपरोक्त सभी। तो जो आपका एक सौ तीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका होगा उपरोक्त सभी। ध्यान रखिएगा दोस्तों इस बात का। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ तीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मृदा प्रदूषण के सबसे महत्वपूर्ण कारक हो सकता है ए कांच, बी प्लास्टिक, सी अपमार्जक या फिर डी सी ओ टू। तो एक सौ तीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका प्लास्टिक होगा दोस्तों। ध्यान रखिएगा दोस्तों इस बात का। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ बत्तीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है एक सौ बत्तीसवां प्रश्न? देखिए दोस्तों, यह आपका यूपीपीएससी मेंस 2009 में पूछा गया प्रश्न है। क्या कह रहा है एक सौ बत्तीसवां प्रश्न? वायु प्रदूषण में विश्वसनीय संकेतक इंडिकेटर हरी शैवाल तथा जलीय लीव खटर होता है, फर्न तथा साइक्लस होता है, लाइकेन तथा मॉस होता है, नीम नीम तथा आम होता है। तो एक सौ बत्तीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका होगा लाइकेन तथा मॉस होता है। वायु प्रदूषण का जो विश्वसनीय संकेतक होता है इंडिकेटर, वो क्या होता है? लाइकेन तथा मॉस होता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों इस बात का। एक सौ तैंतीसवें का जो आप पढ़ते हैं, पहले एक प्रश्न क्या कह रहा है? कीटनाशियों को इत्यादिक इस्तेमाल में होगा वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण या इनमें से सभी। देखिए दोस्तों, ये आपका यूपी टेट 2014 में पूछा गया प्रश्न है। तो एक सौ तैंतीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, वो आपका होगा वायु प्रदूषण जो होता है दोस्तों, वो कीटनाशियों के अत्यधिक इस्तेमाल से हो, होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों इस बात का।
चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ चौंतीसवें प्रश्न की तरफ, दो बड़ी घटनाएं जिन्हें एमआईसी तथा चेरनोबिल से त्रासदी का नाम जान से जाना जाता है। भोपाल में जो त्रासदी हुआ था उन्नीस सौ चौरासी, यूक्रेन में दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था भोपाल में उन्नीस सौ चौरासी, यूक्रेन में छियासी में भी हुआ था, चौरासी यूक्रेन में अट्ठासी में भी, रूस में अट्ठासी में। तो यह देखिए दोस्तों, यह सी डी एस दो हज़ार आठ में पूछा गया प्रश्न है। तो एक सौ चौंतीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा भोपाल उन्नीस सौ चौरासी और यूक्रेन में छियासी में। ध्यान रखिएगा दोस्तों इस बात का। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ पैंतीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किसी जल के क्षेत्र में बीओडी की अत्यधिकता संकेत है कि उसका जल खनिज प्राप्त कर रहा है, गैस प्राप्त कर रहा है, सीवेज प्रदूषित कर रहा है, एफोट्रोफिक। तो एक सौ पैंतीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा सी, सीवेज में प्रदूषित हो रहा है। जल क्षेत्र में बीओडी अत्यधिकता संकेत दे रही है कि जल आपका सीवेज से प्रदूषित हो रहा है। देखिए दोस्तों, ये आपका आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस 2011 में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ छत्तीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है कि नदी बांधों में जल विद्युत के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, कह रहा है दोस्तों। यही सब कुछ शब्द होते हैं जो तो जो आपको पकड़ना रहता है। जल्दबाजी में हम एग्जाम में, किसी भी एग्जाम में सत्य है पढ़ लेते हैं, जबकि जल्दबाजी नहीं करना है दोस्तों। आपको दो बार पढ़ना है और सही आंसर एग्जाम में देना है और अपने लक्ष्य तक पहुंचना है। सत्य नहीं है कह रहा है दोस्तों। तो देखिए पढ़ते हैं, जल विद्युत सुविधाओं में पर्यावरण प्रभाव हो सकते हैं। बांध स्वदेशी लोगों में अपनी नदी के जीवन रेखाओं में अलग करते हैं। बांध टिकाऊ विकास में प्रोत्साहन करते हैं, या फिर जो डी है यह पानी हवा में प्रदूषित नहीं करता है। देखिए दोस्तों, ये आपका सी टेट, देखिए दोस्तों ये आपका सी टेट 2018 में पूछा गया प्रश्न है। तो एक सौ छत्तीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा बांध टिकाऊ विकास को प्रोत्साहित करते हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज के टेस्ट सीरीज के एक सौ सैंतीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। मीथेन गैस उत्पादन करने वाला क्षेत्र, गेहूं का खेत, धान का खेत, कपास का खेत, मूंगफली का खेत। देखिए दोस्तों, ये आपका यूपीपीएससी उत्तर प्रदेश पीएससी 2014 में पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। तो एक सौ सैंतीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका धान का खेत जो होता है दोस्तों, धान का खेत होता है दोस्तों, वो मीथेन गैस उत्पादन वाला भी क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, एक सौ अड़तीसवां प्रश्न पढ़ते हैं। क्या कह रहा है, सूची वन सूची दो से सुमेलित कीजिए, सूचियों के नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर तक चयन कीजिए। तो इसमें क्या दे रहा है, एस्बेस्टस धूल, सॉरी दोस्तों, अगर प्रोनाउंसिएशन में अगर दिक्कत होगा तो आप क्षमा कीजिएगा। एस्बेस्टस धूल, सीसा, पारा, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो एक सौ अड़तीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों वो आपका होगा बी, यानी कि एस्बेस्टस धूल जो होता है दोस्तों ए का वो होगा जिससे फेफड़ा प्रभावित होता है अंग। पहला सूची वन में वायु प्रदूषण के बारे में दिया है, दूसरा सूची में आपको ये दिया है दोस्तों कि उस प्रदूषण से हमारे शरीर का किस अंग, कौन सा अंग प्रभावित होता है। तो एस्बेस्टस धूल जो होता है दोस्तों वो उससे फेफड़ा प्रभावित होता है। सीसा से क्या होता है दोस्तों, मस्तिष्क प्रभावित होता है। पारा से क्या होता है दोस्तों, उदर होता है। और कार्बन मोनोऑक्साइड से क्या होता है दोस्तों, रक्त धारा एक परेशानी होती है। ध्यान रखिएगा दोस्तों इस बात का। चलिए दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज का अंतिम प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यह पिछला प्रश्न दोस्तों यूपीपीएससी 2012 में पूछा गया प्रश्न था। आज के अंतिम प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि एसएससी 2012 में पूछा गया प्रश्न है पर्यावरण में। क्या कह रहा है एक सौ उनचालीसवां प्रश्न, इसके द्वारा जल के प्रदूषण को साफ करने में बायोफिल्टर के रूप में फाइलिया ग्लोबोसा प्रयुक्त किया जाता है। ए मरकरी, आर्सेनिक, कैडमियम, शैवालीय पुष्पपुंज। तो एक सौ उनचालीसवें का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका होगा आर्सेनिक। ध्यान रखिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों आपके लिए हम लोग जो टेस्ट सीरीज, आज के जो टेस्ट सीरीज है वो अंतिम प्रश्न थे। देखिए दोस्तों हम आपके लिए बहुत ही मेहनत करते हैं दोस्तों, तो अगर आपको हमारा मेहनत पसंद आया दोस्तों तो आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, और आप अपने दोस्त, उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा दोस्तों जो दोस्तों जो फाइनेंशियली कोचिंग एफर्ट नहीं कर पा रहे होंगे दोस्तों, उनकी आप मदद कीजिए दोस्तों, और उन तक हमारा वीडियो ज़रूर पहुंचाइए। सबको आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, जो भी आपके फैमिली फ्रेंड्स और फ्रेंड्स के बच्चे जो भी आपको तैयारी कर रहे हैं उनसे के साथ आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों। और आप टेस्ट सीरीज से संबंधित किसी भी प्रकार का, टेस्ट सीरीज में के प्रश्न से संबंधित किसी भी प्रकार का डाउट आपको होता है, संदेह होता है, तो आप हमारे WhatsApp number के थ्रू आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। और जो पेड कोर्सेज चल रहे हैं उनकी भी जानकारी, सारी जानकारी आप कॉल के थ्रू भी ले सकते हैं दोस्तों। दोस्तों आपसे एक बात और कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप पर्सनल नोट्स ज़रूर बनाइए। मैं अपने हर वीडियो में आप कहा हूँ दोस्तों, आपसे कहता भी हूँ कि आप अपने पर्सनल नोट्स बनाइए और उसको कम से कम पाँच से छः बार रिवाइज़ कर दीजिए दोस्तों। इम्पॉर्टेंट है आपका नोट्स बनाना, उसके ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आपको रिवाइज़ करना। रिवाइज़ करने से ये होता है दोस्तों, आप अपने माइंड में उस चीज़ को क्लैरिफाई कर पाते हैं और एग्ज़ाम में बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आप परफॉर्म कर पाते हैं। तो अपना ख्याल रखिए दोस्तों, अपने फैमिली का ख्याल रखिए और निरंतर तैयारी करते रहिए दोस्तों। निरंतर तैयारी से ही आप सफलता तक पहुंच सकते हैं, सफलता तक पहुंच सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों।